दोस्तों, उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी के जो अभी एडमिशन स्टार्ट हुए हैं, उनमें किसको एडमिशन लेना है, इस सब की डिस्कशन हम इस वीडियो में कर लेते हैं। बाकी जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, जो नए हैं चैनल पे, वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बाकी शेयर आप करते रहिए। देखिए, अब बात करते हैं एडमिशन की। जो अभी एडमिशन हो रहे हैं वो किन के लिए हैं, जिनका भी सेमेस्टर है। जैसे मान लीजिए जिन्होंने सेमेस्टर मतलब जिन्होंने जनवरी फरवरी 2022 में एडमिशन लिया था और जिनके एग्ज़ाम हो चुके हैं अभी या अभी नहीं हुए हैं, अभी होने वाले हैं एग्ज़ाम, तो वो सब अभी एडमिशन लेंगे। ठीक है, उन्हें हर हालत में एडमिशन लेना है। उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी आपसे ये कहती है कि आपका चाहे पेपर हुए हैं या नहीं हुए हैं, आपको एडमिशन हर छः छः महीने में लेते रहना है सेमेस्टर वालों को। दूसरी चीज़ क्या हुआ, अब मान लीजिए किसी का सितंबर 2021 का सेमेस्टर था, लेकिन उन्होंने जनवरी 2022 में नहीं भर पाए, ठीक है, उनको भी एडमिशन अभी लेना है क्योंकि उनका छः महीने तो डिले हो चुका है। अब देखिए किसको एडमिशन नहीं लेना है। एडमिशन उनको नहीं लेना है जिन्होंने जनवरी 2022 में ईयरली एडमिशन लिया है। ईयरली एडमिशन लिया है यानी कि जनवरी 2022 में उनका जो एग्ज़ाम होगा वो होगा अगले दिसंबर या जनवरी 2023 में, ठीक है। तो उनके एग्ज़ाम तो तब होंगे, तब जाके उसके बाद जब वो जनवरी 2022-23 में एडमिशन आएंगे तब वह लेंगे, उनको अभी नहीं लेना है क्योंकि उनका सेमेस्टर नहीं है, ठीक है। और बाकी मान लीजिए किसी का सितंबर 2021 का एडमिशन था, जिनके अभी एग्ज़ाम हो रहे हैं, ठीक है, एग्ज़ाम हो रहे हैं या अभी एक एक आध एग्ज़ाम रह गया, जैसे बीए वाले की बात करते हैं, अगर बीए की बात करें तो उनका एफ ई एस करके सात सितंबर को जो पेपर है वह रह गया है। तो अब उनको दिक्कत ये आ रही है कि जब तक रिज़ल्ट नहीं आएगा तब तक हम एडमिशन नहीं लेंगे, बल्कि ऐसा नहीं है। उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी आपसे यही कहती है कि आपको हर साल, अब जैसे सितंबर से लेकर अब तक एक साल हो गया, तो आपको एडमिशन अब लेना होगा, ठीक है। चाहे आपका चाहे आपका रिज़ल्ट अभी आए या ना आए, चाहे आपकी बैक लग जाए, कोई बात नहीं, बैक लग जाएगी तो क्या होगा, आपको बाद में बैक फॉर्म भर के उसे फिल करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है, अगर आप अगर मान लीजिए कि अगर आप अभी नहीं भरते हैं, आप आप अगर अभी नहीं भरेंगे तो इससे क्या होगा, आपका छः महीने डिले हो जाएगा, क्योंकि नेक्स्ट एडमिशन कब आएगा, जनवरी 2023 में, इससे आपका छः महीने डिले हो जाएगा, ठीक है। तो आप हर साल साल भरते रहिए, ठीक। और बाकी आपको कहीं भी प्रॉब्लम आएगी तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं कोई ना कोई सोल्यूशन आपके सामने ले आऊँगा। Thank you.